तदी माता रानी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे एही हमारी मंगल कामना है तो मित्रों माता दुर्गा इस वार किस चीज पर सबार होके आ रही है तो कल हिंदू नब बर्ष भी है सबसे पहले मैं हिंदू नब बर्ष की सुभ कामनाएं अपने सभी मित्रों को देता हूँ कि मातारानी की कृपा से हमारे सभी मित्रगन समस्त भारत बाशी का घर धन बैभव यस से भारा रहे और सभी व्यक्ति को मान्शम्मान मिले तो कल नब शंबत्सर दूहजार अस्सी भी है इस संबत्सर के राजा बुद्ध और मंत्री शुक्र हैं इस साल नबरातर पर देवी दुर्गा का आगमन नाओ पर हो रहा है और प्रस्थान मातारानी हाथी पर करेगी इस बार मा का आगमन और प्रस्थान दोनों ही अत्यंत शुभ है इससे बर्स भर देश के लिए शुभ फल दाय की स्थितिया बनेगी इस बर्स नवरात्र पूरे नौ दिन के है यानि कोई तिथी घटया बढ़ नहीं रही है देवी भागबत के अनुसार मा दुर्गया का बाहन सेर है लेकिन हर बर्स नवरात्र में देवी अलग अलग बाहनों पर शवार होके आती है नवरात्र में देवी किश्वाहन पर सवार होके आएगी इसके दीनताएं है देवी भागबत में एक शलोक है कि ससी सुर्जे गजारूढे सनी भौ में तुरंग में गुरु शुक्रे दोलायं बुद्धे नौ का परकिर्टिता रवी बारया शुम बार के दिन कलस की अस्थापना होने पर देवी दुर्गा हाथी पर सवार होके आती है देवी का हाथी पर सवार होकर आना शुब होता है या अच्छी बर्चा का परतिक है साथी मेहनत का फल और मा की किर्पा प्राप्त होती है सनी बारे या मंगल बार के दिन अबरात प्रारांबोने पर देवी का बहान घोरा होता है मा दुर्गा का घोरे पराना सत्ता परिवर्तन या यूद का प्रतिक है या विपक्स के लिए सुब और सत्ता पक्स के लिए प्रतिकूल इस्थिति बनाता है बिराजपति बार या सुक्रबार के दिन अगर नवरातर शुरु हो तो देवी पालकी में बैठ कर आती है या शुबता का परतिक है इसे महामारी प्राकिर्तिक आपता उपद्रो दंगे जैसी स्थितियां पैदा होती है इसी प्रकार बुद्दुबार के दिन नवरातर की श चुरुआत हो तो देवी दुर्गा नाओ पर सवार होके आती है देवी का नाओ पर आगमन सब तरह से शुब होता है भरपूर बारिस और अच्छी फसल होती है कश्ट दूर होने के साथ साथ सभी मन का उनाय पूरी होती है यह शुबाविक है कि जब देवी का आगमन होगा इनकी विदाई भी होगी माता की विदाई दश्मी की होती है उस दिन रभी बार या सुम बार हो तो देवी भैसे पर सबार होकर जाती है इसका प्रभाब राष्ट पर अशुब होता है यह रोग और सोक कारक इस्तिया बनाता है शनी बार या मंगल बार के दिन दश्मी होने पर डेवी किशवारी मुर्गा होती है इसके अशू फल होते हैं इससे दुखों और कस्टों में विर्धी होती है अगर बिदाई बुधबार या शुक्रबार के दिन हो तो देवी दुरगा हाथी पर सवार होके जाती है यह सुभ माना जाता है इसका यह अर्थ है कि आपको आपके अच्छे कार्जों का फैल मिलेगा बिरहस पती बार के दिन दसमी हो तो देवी दुर्गा की शबारी मनुस होती है यह सुभ फलदाइक होती है इससे देश में चारों तरफ सुख शान्ती और संपन्ता होती है तो बोलिए जय माता दी जय माता दी